कस्टमर बहुत ज़्यादा परेशान है, छोटा सा प्रॉब्लम लेकर आए हैं। आप लोग भी ऐसा गलती करते हैं, फिर बोलते हैं मशीन बहुत ज़्यादा Vibrate कर रहा है। brush cutter स्टार्ट करके जब एक्सेलेटर प्रेस करता हूं तो मशीन बहुत ही ज़्यादा कंपन करता है। देखिए, देख सकते हैं लोगों में लिखा हुआ है green farm. Green farm company का यह brush cutter है। यह brush cutter machine 4 stroke है। चलिए ऑन ऑफ स्विच को हम ऑन करेंगे। ऑन करके मैं मशीन को स्टार्ट करके दिखाऊंगा आपको। यह प्रॉब्लम को सॉल्व करना बहुत ही आसान है। देखा आपने, एक्सेलेटर लेने पर बहुत ही ज़्यादा कंपन कर रहा है, brush cutter Vibrate कर रहा है। चलिए फिर इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करते हैं। सॉल्व करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले आपको चेक करना है ब्लेड। ब्लेड अगर आपको लग रहा है एक साइड का टूटा हुआ है या ब्लेड एक साइड से बहुत ज़्यादा घिस गया है, ब्लेड छोटा हो गया है, यह थ्री टीथ ब्लेड है, ब्लेड एक साइड का छोटा हो गया है, टूट गया है, यह चेक करना है आपको। अगर ऐसा है तो ब्लेड को चेंज कीजिए। ब्लेड अगर टूटा हुआ रहेगा, छोटा रहेगा तो वो राउंड सर्कल में नहीं घूमेगा, राउंड नहीं घूमेगा, इसकी वजह से मशीन में Vibrate होगा, कंपन होगा। देखिए ब्लेड को खोलने के लिए लॉक प्लेट में हॉल है, हॉल के अंदर हम एलेंकी को डालकर लॉक करेंगे। देखिए ब्लेड खोलना कितना आसान है, ब्लेड को आप किस तरह से खोल सकते हैं। एलेंकी डालकर मैंने लॉक प्लेट को लॉक कर दिया है। हर मशीन के साथ में टूल किट मिलता है, आपको भी मिला होगा, चेक कीजिए। या टूल किट की मदद से आपको खोलना है क्या, नट। देखिए टाइट करेंगे तो खुलेगा, उल्टा गुना है दोस्तों। देखिए टाइट करने से नट खुलता है और ढीला करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, नट टाइट होगा। उल्टा गुना है, ध्यान से देख कर खोलिएगा। अब जरा आप गौर कीजिएगा यह वाशर पे, ध्यान से देखिए, वाशर को ध्यान से देखिए और ब्लेड को भी ध्यान से देखिएगा। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए वाशर निकाला, देखिए ब्लेड बैठा हुआ है, ब्लेड सही से लगा हुआ है नहीं है। देखिए ब्लेड ठीक से लगा हुआ नहीं है ना।
ब्लेड सही से लगा हुआ नहीं है, देख सकते हैं लॉक प्लेट में ब्लेड सही से बैठा हुआ नहीं है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा बैठाकर किस तरह से लॉक प्लेट में बैठाना है ब्लेड को। ब्लेड में जो आप दाग देख रहे हैं ये वॉशर का दाग है, वॉशर का दाग हो गया है इस तरह से। वॉशर इसी तरह से लगता है बट ब्लेड सही से बैठा हुआ नहीं था। अभी मैं आपको ब्लेड बैठा कर दिखाऊंगा, देखिए ध्यान से देखिए ब्लेड किस तरह से बैठता है। ब्लेड का दूसरे साइड भी हम चेक कर लेंगे। देखिए ब्लेड थोड़ा सा डैमेज हुआ है बट इससे कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा डैमेज हुआ, दाग हुआ है, है ना। ब्लेड में दाग हुआ है, ब्लेड डैमेज नहीं है, यह ब्लेड बिल्कुल सही है। देखिए लॉक प्लेट लॉक कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए पत्ती में इस तरह से एलेंकी पहले जाता है, जाता है ना, उसके बाद देखिए यहाँ पर देख रहे हैं गियर हेड में, गियर हेड में भी हॉल है। और देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ ध्यान से देखिएगा, ये देखिए लॉक प्लेट में भी हॉल है। यह तीनों हॉल आपको मिलाकर लगाना है। एलेंकी इस तरह से अंदर लगाइए, एलेंकी को लगाकर लॉक कीजिए, लॉक प्लेट लॉक हो गया है। यह राउंड सर्कल देख रहे हैं, यह राउंड सर्कल में आपको ब्लेड को बैठाना है। देखिए इस तरह से ध्यान से देखिए, राउंड सर्कल में बैठ गया ना।
काम छूट जाए छूट जाए शूटिंग नहीं छूटना
अब आप ब्लेड को हाथ से भी घुमाएंगे ना, ये देखिए ब्लेड लगाने के बाद बिल्कुल लेवल में हो जाएगा, बिल्कुल बराबर है, लेवल में हो गया है ना। इस तरह से लेवल में ब्लेड बैठा हुआ रहता है। अब देखिए वॉशर भी आपको सीधा लगाना है, देखिए इस तरह से आपको वॉशर लगाना है, है ना। इसके ऊपर से एक कैप वॉशर और लगता है बट नहीं है, इसलिए मैं नट को लगा रहा हूँ। इसके साथ में कैप वाला जो वॉशर है वो नहीं है, इसलिए मैं नट को लगाकर टाइट कर रहा हूँ। अगर आपके पास कैप वॉशर है तो आप लगा लीजिए। कैप वॉशर लगाने से आपका जो नट है वो डैमेज नहीं होगा, है तो लगा लीजिए। अब देखिए हाथ से जब आप ब्लेड को इस तरह से घुमाएंगे ना, बिल्कुल सीधा घूमेगा, है ना। और ये जो ब्लेड है दोस्तों ये बिल्कुल सही है, ब्लेड कहीं से भी टूटा हुआ नहीं है, ब्लेड एक साइड छोटा नहीं है। आप अपने मशीन का ब्लेड अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। चलिए मशीन को स्टार्ट करके हम चेक करेंगे। कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब तीन से चार बार हम प्रेस करेंगे, उसके बाद रिकॉइल स्टार्टर खींचकर हम मशीन को स्टार्ट करेंगे।
अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं कमेंट का आंसर दूंगा।